Flipkart big savings day sale 23 जुलाई से शुरू होने वाली है, तो साथ ही Amazon prime day sale भी 23 जुलाई से ही स्टार्ट होती हुई देखने को मिलने वाली है। तो आज के इस वीडियो में सैमसंग के हर एक प्राइस पे आपको बताऊंगा कि कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए और ये रहने वाले हैं इन दोनों सेल्स के अपने अपने सबसे सस्ते स्मार्टफोन्स। तो चलिए स्क्रीन पे अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट और अमेजोन मैंने दोनों ही अपने टैब में बिल्कुल खोले हुए हैं। सबसे पहले हम अमेजोन से यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइम डे सेल लिखा हुआ है और 23 और 24 जुलाई दो दिन के लिए चलने वाली है, up to 40% off on mobiles and accessories. इस वीडियो में मैं सैमसंग ही बताने वाला हूं बिकॉज हम सैमसंग के ही वीडियोस बनाते हैं। बाकी आपको और एसेसरीज भी चेक करनी हो तो आप यहां पर अपने अकॉर्डिंग चेक कर सकते हो। अब यहां पर आपको बहुत सारे ऑफर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि नो कॉस्ट ईएमआई है, साथ ही एक्सचेंज ऑफर है, फ्री स्क्रीन प्लेसमेंट है और कूपन्स भी हैं। साथ ही बैंक ऑफर आप यहाँ पर देखिए आईसीआईसीआई और एसबीआई के बैंक्स पे आपको 10% का डिस्काउंट ऑन द गो मिल जाएगा, जो कि credit card, debit card and EMI दोनों पे मिल जाएगा और जो भी डिस्काउंट होगा वो आपके डायरेक्ट अमेजोन पे अकाउंट में आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसी के साथ ही अमेजोन की जो प्राइम मेंबरशिप है वो आपके पास होने चाहिए, तभी आप अर्ली इन्हें एक्सेस कर सकते हो। इसके लिए अगर आप 18 से 24 साल के बीच में हो, यानी कि आप स्टूडेंट हो अभी, तो 65% या 50% ऑफ पे आप इसे ले सकते हो, यानी कि हंड्रेड रुपये से अंदर आपको ये मिल जाएगा अगर आप कुछ परचेज करना चाहते हो। तो यहाँ पर आप ये चीज़ एक बार चेकआउट भी कर सकते हैं। अब गाइस सबसे पहले हम अपने डील्स के बारे में बात करते हैं। दस हज़ार की रेंज में बात करते हैं कि सैमसंग का कौन सा बेस्ट फोन आपको मिल जाएगा अगर आपका बजट दस हज़ार है। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रेफरेंस निकल कर आती है वो है Galaxy M thirteen five G। और जो Galaxy M thirteen five G है अभी ही लॉन्च हुआ है। यहाँ पर आप बिल्कुल देख सकते हो छः हज़ार एम एच की बैटरी है और 50 मेगापिक्सल का triple camera with Knox security यहाँ पर सैमसंग प्रोवाइड कर रहा है। इसे हम एक बार ओपन कर लेते हैं और इसकी जो एक बार प्राइस है वो अभी आपके सामने शो हो जाएगी कि इलेवन ट्रिपल नाइन इसकी जो प्राइस है, लेकिन कार्ड्स के डिस्काउंट के बाद आपको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। तो मैं आपसे यही बोलना चाहूँगा कि कहीं से जुगाड़ कर लीजिएगा और आपको ये फ़ोन जो है आराम से बिल्कुल देखने को मिल जाएगा। एम थर्टीन फोर जी इसका नाम है और यहाँ पर आप देख सकते हो जो रैम है उसको आप बढ़ा सकते हो बारह जी बी तक, यानी कि रैम प्लस का सपोर्ट मिल जाता है। छः हज़ार एम एच की बैटरी है, पंद्रह वोल्ट की चार्जिंग है, लेकिन चार्जर आपको स्मार्टफोन के बॉक्स में नहीं मिलेगा। इसी के साथ ही जो ऑटो डाटा स्विचिंग वाला फीचर है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ ही एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, तो इस बार सैमसंग ने काफ़ी अच्छी चीज़ की है कि दस हज़ार की रेंज में फुल एच डी प्लस दी हुई है। हालांकि ये एक टी एफ टी या आई पी एस पैनल ही है, लेकिन हाँ फुल एच डी दिया है तो ये एक अच्छी बात बन जाती है। पचास मेगापिक्सल का कैमरा बैक में देखने को मिल जाता है और इसी के साथ ही आठ मेगापिक्सल की सेल्फी है। इसी के साथ ही दो और कैमरा हैं, अल्ट्रा वाइड और एक वही डेप्थ या मैक्रो का लेंस देखने को मिल जाता है। और इसी के साथ ही नॉक्स, ये पावर्ड स्मार्टफोन है, फुल्ली नॉक्स सिक्योरिटी आपको मिल जाएगी, जो कि एक इंटरेस्टिंग बात है। सैमसंग पहले थोड़ी सी कंजूसी करता था, लेकिन अब दस हज़ार के सैमसंग एम सीरीज़ के फ़ोन में भी नॉक्स सिक्योरिटी आ रही है। एक्सिनोस का एट वही पुराना प्रोसेसर है। अगर सैमसंग इसे थोड़ा सा अपग्रेड कर देता तो अच्छी बात होती, लेकिन अब सैमसंग ने नहीं किया है। बाकी डे टू डे टास्क को ये इजीली हैंडल कर लेता है, बिकॉज जो एम इलेवन है वो भी अच्छा चल पड़ता था, लेकिन ज़्यादा हैवी गेमिंग आप इससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। इसी के साथ ही one U I four point one, Android eleven इसमें देखने, माफ़ कीजिएगा एंड्रॉइड ट्वेल्व इसमें देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर डिज़ाइन भी आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का है, कुछ ए सीरीज़ का जो डिज़ाइन है उसकी तरह सैमसंग ने यहाँ पर प्रोवाइड करने की बिल्कुल कोशिश की हुई है। तो कुछ इस तरह के स्मार्टफोन है और इसको भी आप डेफिनेटली दस हज़ार की रेंज में चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद हम अपनी नेक्स्ट रेंज में बढ़ते हैं, तो इसका ही एक M13 5G आता है। तो मैं आपको अभी कहूँगा कि उसको आप स्किप कीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिए, आगे आपको बताऊंगा कि बारह तेरह हज़ार के अंदर कौन सा सैमसंग का 5G फ़ोन आपको लेना चाहिए। आप गैस कर ही चुके होंगे, लेकिन नेक्स्ट हम बढ़ते हैं Galaxy M thirty three five G के साथ। तो M thirty three five G भी आप यहाँ पर देख सकते हो, seventeen triple nine current price दिखा रहा है इसकी, लेकिन ऑफर्स में आपको फोर्टीन टू फोर नाइन में ये देखने को मिल जाएगा। तो जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ ना कि बारह तेरह हज़ार की रेंज में आपको चाहिए, अगर उसके साथ आप थोड़े से और पैसे ऐड कर सकते हो तो मुझे लगता है कि M thirty three five G Samsung की तरफ से अगर आपको सैमसंग चाहिए तो एक अच्छी ऑफरिंग बन जाती है। बिकॉज यहाँ पर अगर आप डिस्काउंट लगा देते हो तो six plus one twenty eight G B variant मिल जाएगा, छः हज़ार एम एच की बैटरी है, वॉइस फोकस का फीचर यानी कि वीडियो वगैरह आप रिकॉर्ड करते हो तो आपकी आवाज़ जो है वो काफ़ी अच्छी लोगों को सुनाई देने वाली है। इसी के साथ ही बारह जी बी तक रैम प्लस को सपोर्ट कर सकते हो और यहाँ पर भी आपको चार्जर के लिए अलग से पैसे देने पड़ेंगे बिल्कुल। इसी के साथ ही एक्सिनोस का ट्वेल्व एटी प्रोसेसर है जो कि डेफिनेटली एक फाइव जी प्रोसेसर है और गेमिंग अच्छी हैंडल कर लेगा, काफ़ी अच्छी पावर के साथ ये प्रोसेसर आता है। Full H D plus L C D display में मिल जाता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, पचास मेगापिक्सल का मेन लेंस है, पाँच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और दो दो मेगापिक्सल के डेप्थ और मैक्रो मिल जाते हैं, आठ मेगापिक्सल की सेल्फी है, छः हज़ार एम एच की बैटरी है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि चार्जर इसके लिए आपको अलग से परचेज करना पड़ सकता है, यानी कि पड़ेगा, और साथ ही एंड्रॉइड ट्वेल्व और वन you आई फोर इस स्मार्टफोन में करंटली चल रहा है। तो कुछ इस तरह के स्मार्टफोन है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं आपको कहूँगा कि अगर पंद्रह सत्रह हज़ार का बजट है तो इस स्मार्टफोन को आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। गाइज नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अपने एक फोर जी स्मार्टफोन की तरफ और ये फ़ोन आपको बारह या तेरह हज़ार की रेंज में मिल जाएगा। मैं बात कर रहा हूँ Galaxy M thirty two four G की और यहाँ पर ये डेफिनेटली हाई हाईलाइट हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हो Samsung Galaxy M thirty two छः हज़ार एम एच की बैटरी, चौंसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा और हीलियो जी एटी आपको ऑफर्स के साथ इलेवन ट्रिपल नाइन में ये देखने को मिल जाएगा और अभी भी करंट प्राइस इसकी ट्वेल्व ट्रिपल नाइन है। तो डिस्काउंट लगाकर अगर आप परचेज करना चाहते हो तो इसका जो four plus sixty four G B variant है वो आपको काफ़ी सस्ते प्राइस पे मिल जाएगा। तो हाँ, ये जो बात है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग बन जाती है। बाकी इसके ऊपर हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं तो वो वीडियोस आप एक बार चेकआउट कर लीजिए, प्लेलिस्ट का मैं आपको लिंक दे दूंगा। लेकिन मुझे लगता है कि अगर ट्वेल्व ट्रिपल नाइन में आपको एक एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए, इसका कैमरा भी बहुत अच्छा है, यानी कि कमियाँ भी बहुत सारी हैं, लेकिन ऑल्दो प्राइस रेंज के हिसाब से इसका कैमरा हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाता है, इसको भी आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। गाइज नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अपने ट्वेंटी ट्वेंटी टू थाउजेंड की रेंज में। अगर आपका इतना बजट है तो यहाँ पर मैं आपको स्मार्टफोन रिकमेंड करता हूँ M fifty three five G. यहाँ पर आप साथ ही देख सकते हैं ट्वेल्व ट्रिपल नाइन में आप इसे ले सकते हो। एक अच्छा पावरफुल ये फ़ोन बन जाता है सैमसंग की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हो six one twenty eight G B variant है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा लेंस है, अच्छी ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको कैमरा में मिल जाएगी। सुपर एमोलेड प्लस 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले इसमें देखने को मिल जाता है। 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है। जो प्रोसेसर है वो सिक्स एन एम की टेक्नोलॉजी पे है, इसका मतलब काफ़ी पावर एफिशिएंट ये प्रोसेसर रहने वाला है। और यहाँ पर भी आपको जो चार्जर है वो अलग से परचेज करना पड़ेगा। तो ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन जो है इसकी प्राइसिंग है, लेकिन थोड़ा सा डिस्काउंट लगाकर आप इसे ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में परचेज कर सकते हो। तो मुझे लगता है कि ये सैमसंग की तरफ से एक अच्छी ऑफरिंग इस प्राइस पे बन जाती है। और नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अपने सबसे सस्ते सैमसंग फ्लैगशिप की तरफ। यहाँ पर आप देखिए Galaxy S twenty fan edition five G जो है cloud navy eight plus one twenty eight G B इसका अभी thirty four double nine zero में मिल रहा है, यानी कि पैंतीस हज़ार का इसकी जो प्राइसिंग है वो बहुत ज़्यादा लेस हो गई है अगर हम पिछले कुछ दिनों से कंपेयर करते हैं, because thirty seven, thirty eight, thirty nine के आसपास इसकी प्राइस थी, लेकिन अभी पैंतीस हज़ार में मिल रहा है। और Amazon prime day sale पे हाईलाइट किया जा रहा है कि ये फ़ोन आपको उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये में देखने को मिल जाएगा। तो ये जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग डील बन जाती है और आपको कहीं से जो कार्ड्स हैं उनका जुगाड़ करना पड़ेगा और इस फ़ोन को आप तीस हज़ार के अंदर ले सकते हो। स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव है और साथ ही तीन जो एंड्रॉयड अपग्रेड्स हैं उसमें ये भी मिलेंगे, यानी कि एंड्रॉयड 14 तक इसमें अभी आपको अपडेट देखने को मिल जाएंगे, तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये स्मार्टफोन मुझे काफ़ी अच्छा लगा सैमसंग की तरफ से। तीस हज़ार अगर आपका बजट है और आपको ये मिल जाता है तो मैं आपको कहूँगा कि ए फिफ्टी थ्री वगैरह को स्किप कर दीजिए और इस फ़ोन की तरफ आप डेफिनेटली जा सकते हो। सो गाइज ये मैंने आपको कोर स्मार्टफोन्स बता दी, लेकिन जो मैं आपको एक बता रहा था जो कि फ्लिपकार्ट में मुझे काफ़ी सही डील लगी, तो यहाँ पर हम मूव करते हैं फ्लिपकार्ट की तरफ और यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ Samsung F twenty three five G. देखिए तो F twenty three five G जो है वो अभी करंटली थर्टीन ट्रिपल नाइन इसकी प्राइस दिखा रहा है four plus one twenty eight G B variant के लिए। तो ये जो है इसकी प्राइस रहने वाली है और इसी के साथ ही बैंक डिस्काउंट के साथ आप ट्वेल्व ट्रिपल नाइन में इस फ़ोन को डेफिनेटली ले सकते हो। जो big day saving day sale है वो आप यहाँ पर देख सकते हो कि आज रात से लगने वाली है, जो कि काफ़ी एक इंटरेस्टिंग बात बन जाती है। तो यहाँ पर भी बहुत सारे बैंक ऑफर हमें देखने को मिल जाएंगे। एक हज़ार रुपये आप यहाँ पर बैंक का डिस्काउंट भी लगा सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं one thousand instant discount with I C I C I credit credit and debit card EMI। तो इस पर आप यहाँ पर ये ले सकते हो। और यहाँ पर अगर हम इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो four one twenty eight G B variant है, सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, पचास मेगापिक्सल और आठ और दो मेगापिक्सल के यहाँ पर कैमराज हैं, आठ मेगापिक्सल की सेल्फी है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी क्वालकॉम का प्रोसेसर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे लगता है कि सैमसंग अब अच्छी ऑफरिंग ये लेकर आया हुआ है, तो आप डेफिनेटली बारह तेरह हज़ार रुपये में इस फ़ोन को चेकआउट भी कर सकते हैं, बिकॉज अगर फाइव जी फ़ोन चाहिए तो सैमसंग की तरफ से ये बिल्कुल अच्छा फ़ोन है। सो गाइस बस ये सभी स्मार्टफोन्स जो हैं सैमसंग की तरफ से मुझे लगता है कि अभी बजट रेंज और अपर बजट रेंज में जो है काफ़ी फिट बैठते हैं, तो आप ज़रूर इन स्मार्टफोन को ट्राई कर सकते हैं। बाकी आपको कोई भी डाउट है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइए, और जो इनके Purchasing links है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अगर आप वहां से परचेज कर लोगे तो थोड़ा सा मेरा जो एफिलिएट लिंक है उसमें मुझे कुछ कमीशन बन जाएगी। सो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट चीज़ है और आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।